हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल सु फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को माई क्रेम के थ्रेट से एक बहुत ही ब्यूटिफुल माई क्रेम फ्लावर पॉट का वीडियो शेयर करने वाला हूं माई क्रेम का फ्लावर पॉट बनाने के लिए आपको यहाँ पे चाहिए दो कलर का माई क्रेम कॉंबिनेशन मैंने यहाँ पे लिया है मस्टर्ड येलो कलर और डार्क प्रिंग कलर का कॉंबिनेशन मैंने यहाँ चूज किया है मैंने यहाँ पे लिए है dark green color के जो है dotted shape beads आप यहाँ पे मटका shape beads का भी यूज कर सकते हो एक हमें चाहिए यहाँ पे safety pin हमें यहाँ पे चाहिए 3 ring हमें 2 inches की 2 ring यहाँ पे चाहिए एक हमें चाहिए यहाँ पे 4 inches की ring हमेशे की तरह lighter and scissor सो फ्रेंड इस यही material हमें my cream flower pot बनाने के लिए सो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बनाना सो दीखे फ्रेंड सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो है 2 inches की ring को safety pin के साथ secure कर लिया है अब हम हम यहाँ पे cords को attach करना है सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे mustard yellow color की cord को attach सो मैंने यहाँ पे cord लिया है इसका measurement है 1.5 meter 1.5 meter मैंने cord लिया है और यह मैंने इसका center जो है वो निकाल लिया है सो अब हम इसको उपर की तरफ से यहाँ से लेंगे और इस loop में से cord को इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे जिससे कि यहाँ पे यह cord हमारी attach हो जाएगी सो अब मैंने यहाँ पे लिया है second cord, same color और यहाँ पे मैंने इसका measurement लिया है 1.5 meter इस तरीके से मैंने two cords को यहाँ पे attach किया है और अब हम यहाँ पे लेंगे third cord, इसका measurement भी मैंने हाँ पे same लिया है 1.5 meter और यहाँ पे मैंने लिया है fourth cord, इसका measurement भी 1.5 meter रहेगा सो इस तरीके से यहाँ पे आपको सबसे पहले four yellow color के cord attach करना है इसके बाद आप रंग को थोड़ा इस तरफ करें और यहाँ पे अब हम दूसरी color की cord attach करेंगे यानि की pink color की cord सो मैंने यहाँ पे dark pink color की cord लिया है, इसका measurement भी 1.5 meter है, सेम इसी तरीके से cord को हम यहाँ पे निकाल लेंगे अब मैंने यहाँ पे second cord लिया है इसका measurement भी यहाँ पे same रहेगा इसके बाद मैंने यहाँ पे third cord लिया है इसका measurement भी same है और यह fourth cord इसी तरीके से हम यहाँ पर ऐसे ही column में cords को attach कर लेंगे, अब pink color की cord के बाद यहाँ पे yellow फिर pink, फिर yellow and then यहाँ पे pink, इस तरीके से हम यहाँ पे cords को attach करके इसको complete करेंगे जैसा मैंने आपको यहाँ पे बताया था उसी तरीके से मैंने सारी cord को यहाँ पे attach कर लिया है और सभी में मैंने यहाँ पर पूरी ring में 12 cords को attach किया है और सबका measurement यहाँ पे 1 and half meter का है अब हम यहाँ पे कोई भी दो cord को ले लेंगे अब हम यहाँ पे पेंक तलर की cord को लिया है अब हम यहाँ पे जो है cord को ले करके simple knot लगा लेंगे एक simple square knot लगाएंगे इस तरीके से और सेम हम यहाँ पर भी करेंगे दूसरी तरफ में इस तरीके से अब हम यहाँ पे साइड में से cord को दो cord को छोड़ देंगे और फिर हम यह जो center वाली cord है यह center वाली cord को ले लेंगे और यहाँ पर भी अब हम एक knot बीच में लगा लेंगे और यह center वाली cord को हम इस तरीके से यहाँ पे हीच लेंगे यहाँ पे जो है दो नॉट के बीच में मैंने एक नॉट लगा लिया है अब हम यह जो side वाली cord है इसको ले लेंगे और यहाँ पे हम इस तरीके से जो है cord को ले करके simple जो है square knot यहाँ पे pipe in करेंगे और यहाँ पे हम इस cord के उपर सिर्फ 3 cords को ही pipe in करेंगे इस तरीके से अब से arriv हम जो है दूसरी तरफ में कर लेंगे अब यहांपे हम 3 Karls को ही Pipe-In करेंगे क्योंकि हमने दूसरी तरफ में 3 Karls को ही Pipe-In किया है अे कैसे और अब हम जो ये कॉड है, हमारे पास कुछ इस तरीके से कॉड यहाँ नीचे की तब हम जो है second line की pipe in करेंगे और यहां पर भी हमें three quards को ही pipe in करना है इस तरीके से और इस तरफ में भी first quard को ले करके इसके उपर भी हम यहां पर three quards को ही pipe in कर लेंगे इस तरीके से और फिर हम यह cord को उपर नीचे रख करके यहां पर भी हम इसी तरीके से जो है pipe in करेंगे जैसा हमने उपर की तरफ में किया था तो यह एक block हमारा यहां पर बन गया है मैं आपको यहां पर फिर से जो है yellow cord में इसी block को बना के यहां पर दिखा रहा हूँ इस तरीके से और यहां पर हमें सबसे पहले कुछ नहीं करना सिर्फ simple knot लगा लेना है sees इस तरीके से और अब हम यहां पर साइड में से दो-दो cord छोड़ करके center की four cord से लेकर यहां पर एक simple knot लगा हैंगे इस तरीके से और फिर कॉर्ड को हम यहाँ पर खीच लेंगे अब यह जो फर्स्ट वाली कॉर्ड है इसको ले लेंगे और यहाँ पर हम कॉर्ड को पाइपिंग करेंगे और इसके उपर हमें थ्री कॉर्ड को ही पाइपिंग करना है क्योंकि हम नी फर्स्ट वाले ब्लोक में भी थ्री कॉाइट को पाइपिन किया था इस तरीके से और अब हम यहां पे इस सरफ वाली कॉणड को लेंगे और यहां पे भी हम थ्री कॉणड को पाइपिन करेंगे अब हम यह जो कॉड है इसको नीचे रखेंगे इस वाली कॉड को और यह उपर वाली कॉड को हम उपर रखेंगे और फिर हम उस कॉड को इसके उपर जो है पाइपिन कर देंगे अब हम यहां पर फिर्स्ट कॉर्ड ले लेंगे और यहां पर अब हम सेकिंड लाइन की पाइप इन करेंगे इस तरीकी से अब हम दूसरी तरफ में भी सेम आज इस पाइप इन कर लेंगे अब हम इसके तरीके से यह कॉर्ड को नीचे रखेंगे और इस कॉर्ड को उपर रख करके पाइप इन करेंगे इसी तरीके से हम यहां पर पूरी रिंग में यह ऐसे डिजाइन बना करके कम्प्लीट करेंगे सो देखे फ्रेंड मैं पूरी रिंग में ऐसा ही डिजाइन बनाता करके कम्प्लीट किया है और मैंने यहां पर इसकेंड लाइन भी बनाई हुई है तो इसकेंड लाइन बनाने के लिए आपको क्या करना है यह जो दो columns है इसके बीच में हमें cords यहाँ पे लेना है so इसकी cord हम यहाँ पे 4 cords को लेंगे सबसे पहले इस तरीके से अब इसकी center की 2 cords ले करके इसमें हम जो है एक green beads को फसाएंगे मैंने यहाँ पे dotted beads का use किया है आप यहाँ पे मटका beads का भी use कर सकते हो so इस तरीके से beads को फसाने के बाद यहाँ पे हम इसमें एक simple knot लगाएंगे इसको close करने के लिए इस तरीके से और beads का dotted shape है उसको बहार निकाल लेंगे और cord को नीचे से हम खीचेंगे अब हम यहाँ पे side में से 2 cord को ले लेंगे जो है यह दो cord और उसकी पहली वाली cord ले करके यहाँ पे हम जो है cord को piping करेंगे इस तरीके से और यहाँ पे हम सिर्फ दो cord को piping करेंगे और दूसरी तरफ से भी हम सेम ऐसा ही करेंगे cord को यहाँ पर भी हम जो है ले करके two times cord को piping करेंगे अब देखे फ्रेंक्स यह जो पिंक वाली कॉड़ है इसको नीचे लेंगे और यलो कॉड़ को जो है उपर ले करके यहां पर इस तरीकी से जो है हम पाइपेंड करेंगे अब जो है यलो वाली कॉड़ को ले करके यहां पर हम कॉड़ को पाइपेंड करेंगे इसमें हम ये पिंक वाली कौड को भी इसमें इंक्लूड जो है कर देंगे इस तरीके से और अब हम जो है इस तरफ वाली कौड को ले लेंगे इसको भी हम यहाँ पर पाइपेन करेंगे हम और इस बार हम पींच वाली कर्ड को नीचे रखेंगे यहां पर तरीक से जो है कॉर्ड को हम यहां पर करेंगे Right sure ke laughs अब हम इसकी third line बनाएंगे say यहां पर हम सेम प्रोसेस करेंगे जो है एक क्रोड को ले लेंगे हम इस बार यलो वाली messenger को जो है स्टार्टिंग की कॉड लेना है आपको कुछ उपको नहीं करना है इस तरीकी से जो है पाइपिन यहाँ पे हम बीच डाल करके सबसे पहले दो कॉड में आपको बीच डालना है और इसके बाद हम यहाँ पर एक सिल्पल नॉट लगाएंगे इस तरीकी से और यहाँ पर हम फिर इस तरफ में से दो कॉड को लेंगे और इसके उपर जो है इस तरफ यह जो हमने नॉट लगाया है वो कॉड को हम यहाँ पे पाइपिन करेंगे इस तरीके से अब हम इस तरफ में से कॉड को ले लेंगे और यहाँ पर पाइपें इस तरीके से कॉड की पाइपें करेंगे इस तरीके से और इस बर हम जो है कॉड को नीचे रखके इस तरीके से पाइपें कर देंगे अब हम यहां से second cord को ले लेंगे और यहां पे भी हम इसी तरीकी से जो है piping करेंगे इस तरीके से अब हम दूसरी तरफ से भी cord को ले करके यहां पर भी इसी तरीके से जैसे हमने दूसरी तरफ में cords की piping किया है इस तरफ में भी हम cords को उसी तरीकी से piping करेंगे तो देखे फ्रेंज यहां पर हमने जो है थर्ड लाइन का फर्स्ट जो ब्लॉक है वो बना लिया है तो आपको भी इसी तरीके से पूरी रिंग में जो है थर्ड ब्लॉक बना के कम्प्लेट करना है तो देखे फ्रेंज मैंने यहां पर जो है थर्ड लाइन का डिजाइन यहां पर बना लिया है और सेकेंड लाइन मैंने पूरी वैसे ही बना करके कम्प्लेट किया है तो अब हम यहां पर थर्ड लाइन में जो है इस डिजाइन को बनाएंगे so third line का design बनाने के लिए आपको क्या करना है बस आपको यहाँ पे center की two cords को ले लेना है और उसमें अब हम यहाँ पर जो है एक beads को फसाएंगे so मैंने यहाँ पे green color के beads का use किया हुआ है आप यहाँ पे देख भी सकते हो so सबसे पहले दो cord में beads को हमें फसाना है उसके बाद आपको उसके side की दो cord को ले करके यहाँ पे हमें simple knot लगानी है इस तरीके से और फिर अगर आपकी यहाँ पे cord जो है छोटी हो जाए so उसको आप कैसे यहाँ पे stick करें यहाँ पे आपको एक extra cord लेना है इस तरीके से दोनों को पकड़ करके यहाँ पे cord को melt करके इस तरीके से यहाँ पे इसको अच्छे से यहाँ पे stick कर देना है और यह cord को भी हम यहाँ पे जो है so मैंने यहाँ पे extra cord ले लिया है और दोनों cord को melt करके यहाँ पे हम आपस में से इस तरीके से जो है stick करेंगे तो यहाँ पर हमारी जो कॉड रही वो ऐसे करके अटाच हुजाएगी अब हमें क्या करना है जैसे कि यहाँ पर दो कॉड है इन कॉड को ले करके हम यहाँ पर इसको कॉड को पाइपिन करेंगे और यह जो pipe in रखनी है वो आपको यहाँ पे tight pipe in रखनी है अब हम जो है इस तरफ से भी ऐसे ही cord को इसके उपर pipe in करेंगे इस तरीके से और अब हम यहाँ पे second cord को भी लेंगे और उसको भी ऐसे ही pipe in करेंगे और अब यहलो cord को नीचे रखते हुए और पिंक cord को ऊपर रखकर के यहाँ पे हम इस तरीके से pipe in करेंगे अब यहाँ पे हम second cord को लेंगे यह जो pink वाली cord है इसको ले करके यहाँ पे हम फिर से जो है pipe in करेंगे इस तरीके से और इसमें अब हम जो है इस तरफ वाली जो cord रहेगी उसको भी हम यहाँ पे pipe in करेंगे जो हमने इस तरफ में किया है और pipe in आपको यहाँ पे tight रखना है इस तरीके से अब देखें फिर से हम yellow cord को नीचे रखेंगे pink cord को ऊपर रख करके यहाँ पे हम फिर से यहाँ पे pipe in करेंगे इस तरीके से हमारी जो third line है वो यहाँ पे complete हो जाएगी अब हम यहाँ पे fourth line बनाएंगे इस तरीके से center में से दो cord को ले लेंगे फर्स्ट फाली two cords ले करके उसमें अब हम यहाँ पे green beads को फसा लेंगे यहाँ पे जो है इस तरीके से और इसके बाद यहाँ पे अब हम जैसे हमने उपर में किया है सबसे पहले एक simple knot यहाँ पे tight simple knot हम यहाँ पे लगाएंगे और फिर हम cord को यहाँ पे नीची की तरफ में खीच करके side में सी cord ले लेंगे और फिर हम यहाँ पे cord को pipeline करेंगे कि इस तरीकी से अब हम हम जो है दूसरी तरफ से भी कॉड को यहाँ पर लेंगे और यहां पर भी अब हम जो है कॉड को पाइपेंगी इस तरीके से और अब हम जो है यह जो कौड रहेगी उसको हम जो है उपर की तरफ रखते हैं और फिर यहां पर कौड को पाइपें हम कर लेंगे इस तरीकी से और अब हम यहां पर साइड में से जो है सेकेंड कौड को ले लेंगे और सेम आज इस यहां पर अब हम पाइपें करेंगे डबल पाइपें हमने यहां प पाइपिन करेंगे, पाइपिन हमें यहाँ पर टाइप रखनी है, इस तरीके से, और अब हम जो है कॉड को नीचे करते हुई, इस तरीके से यहाँ पर पाइपिन कर लेंगे, इस तरीके से हमें फोर्थ लाइन जो है, यहाँ पर इस तरीके से बना की कम्प्लेट करना है, तो देखे फ्रेंड्स अब यहाँ पर जो है मैं दो इंच का रिंग मैंने यहाँ पर लिया है अगर आपको इसका हाइट थोड़ा जाधा चाहिए तो आप यहाँ पर यहाँ पर इस डिजाइन को रिपीट कर सकते हो पर मुझे यहाँ पर इसकी हाइट सिर्फ चाल ब्लॉक्स करें अब हम यहाँ पर जो है कोड को इसके अंदर से निकाल लेंगे सारी कोड को हम यहाँ पर निकालेंगे इस तरीके से अब जो है कोड को निकालने के बाद यहाँ पर हम जो है सारी कोड को यहाँ पर सिंगल टाइम इसमें से निकालेंगे पाइपिन करेंगे सिंगल करके निकाल लेंगे तो इसके बाद यहां पर उनको टाइट करके यहां पर हमें एक सिम्पल नौड लगानी है जैसे कि हमने यहां पर चार कॉड्स को निकाल लिया है तो अब हम यहां पर एक सिम्पल नौड लगा लेंगे थोड़ा टाइट रखते हुए यहाँ पर हम सिंपल नॉट लगाएंगे जिससे की जो डिजाइन रहेका वो उसमें कोई प्रॉब्लम हावी नहीं आएगी तो इसी तरीके से अब हम आगे की जो कॉड रहेंगी उनको भी इसी तरीके से पाइप इन करेंगे अब हम यहाँ पर येलो वाली कॉड्स को पाइप इन करेंगे क्यूंकि आगे हमें येलो वाली कॉड्स ही है और यहाँ पर इनको टाइट करके हम यहाँ पर एक सिंपल नॉट लगा लेंगे सिर्फ आपको चार कॉड्स पकड़ करके सिंपल नॉट लगा लेनी है इस तरीके से तो देखे फ्रेंड्स हम इसी तरीके से यहां पर सभी सारी कॉट्स को इस तरीके से पाइप इन करके यहां पर नॉट लगाके इसको कंप्लीट करेंगे तो देखे फ्रेंड्स वैने यहां पर पूरी रिंग में जो है इसी तरीकी से piping यहां पर complete कर लिया है और यहां पर हमारे जो thread है इसी तरीके से यहां पर इस तरीके का design बन करके आएगा अब हम क्या करेंगे यहां पर नीचे हमारी जो knots है उस knots के बीच की जो दो कॉड रहेगी उसमें हम जो है एक beads को डालेंगे और जो है हम यहां पर green beads का use करेंगे तो इस तरीके से जो है यहां पर हम इस तरीके से bearing को डाल करके एक simple knot लगा लेंगे इस तरीके से अब हम जो है second cord को ले लेंगे second cord की दो knot के बीच की दो cord को ले करके उसमें जो है same as a team हम beats को डालेंगे वैंने यहाँ पर green beats का use किया है आगर आपके पास dotted shape beats नहीं है तो आप यहाँ पर मठट़ शेड़ बीच का भी ही यूज कर सकते हो और जो है को में वीच दालने के बाद यहां पर हम फिर से सिंपल नॉट लगा देंगे और अब जो है यह यहां पर भी इसी तरीकी का जो है डिजाइन बनाएंगे तो हम beads को डालेंगे और फिर हम बात में यहां पर एक simple knot लगाएंगे इस तरीके से तो देखें फ्रेंड सबसे पहली जो है यह knot वाली line beads डाले की knots वाली line हमें इसी तरीके से जो है first line बना की complete करना है सो देखें friends मैंने first line भी यहां पर beads की बना के complete किया है और second line भी हमें यहां पर beads की बनानी है सो जो है दो knot के बीच में जो दो cord है उसको हम यहां पर ले लेंगे और उसमें हम यहां पर simple beads को डालेंगे और उसके बाद यहां पर हम simple square knot लगाएंगे इस तरीके से और उसके बाद हम यहां पर cord को खीच लेंगे अब same हम जो है इस तरफ में करेंगे यहां पर भी हम जो है सबसे पहले जो है दो knot के बीच की दो cord में beads को डालेंगे और फिर उस पर जो है हम यहां पर simple knot लगा लेंगे इस तरीके से सो दिखे फ्रेंज यहां पर हमारी second line भी बन करके complete हो गई है अब मैंने यहां पर लिया है four inches का एक ring सो अब हम जो है cord को यहां से इसके अंदर से जो है इस तरीके से निकाल लेंगे इसके अंदर से हमें cord ऐसे निकाल लेनी है सो देखे फ्रेंज यहां पर अब हम जो है इसके ऊपर cord को यहां पर ring को attach करेंगे सो इस बार हम यहां पर एक cord को two times निकालेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो रिंग है उसका साइज बड़ा है इसलिए हम यहाँ पर एक कॉड को टू टाइम्स इसमें से निकाल लेंगे इस तरीके से इस तरीके से हम पूरी रिंग में इस रिंग को कॉड को अटाच कर लेंगे इस तरीके से जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो आपको बस एक एक कॉड को यहाँ पर लेना है और मेलड करके पीछे की तरफ में इस तरीके से आपको यहाँ पे this को स्टिख कर देना हो विधल सो देखे यही तरीके से एक दम सिनिशिंग लुक के सब्सक्याइक साथ इसको पीछे के तरफ में पूरी रिंग को को यहाँ पे इसको अटाच कर देंग abundance 3 5 झाल झाल